तो भाई लोग, Hrithik Roshan, Deepika Padukone और Anil Kapoor starrer most awaited movie आ चुकी है थिएटर्स में। मैंने देखी 2D में, वो भी सुबह साढ़े सात बजे। लोग आए थे पर उतने ज्यादा नहीं, मतलब ठीक ठाक क्वांटिटी में लोग आए थे। तो कैसी है ये मूवी, आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। इंडिया की पहली Areal Action Thriller मूवी आई है भाई लोग। वो बात अलग है कि एक फिल्म आई थी जबरदस्ती का, जिसको फर्स्ट Areal Action मूवी बोला गया था, जो फ्लॉप भी हो गई क्योंकि उसमें इतना कन्विक्शन नहीं था। बट Fighter Movie आपको एटलीस्ट कन्विंस करने में कामयाब होती है जहां जहां इसके Areal Action सीन्स है एंड हवा में कलाबाजियां है। स्टोरी वाइज अगर बात करें तो कहानी कुछ ऐसे एयरफोर्स कैडेट्स की है जो अपने जान से ज्यादा अपने देश को आगे रखते हैं एंड उनके पास है एक मिशन जो उनको पूरा करना है। एंड अगेन एक और बार यहाँ पाकिस्तान का एंगल जोड़ा गया है पेट्रियोटिज्म के नाम पर, क्योंकि यहाँ एक रियल लाइफ इंसिडेंट को भी बताया गया है, जो पुलवामा अटैक हुआ था वो इंसिडेंट। बट उस अटैक के बाद मूवी जैसा टर्न लेती है, आपको एंगेज करके जरूर रखती है। But at the same time I don't know कि Bollywood का ये सीरियस मोड में होते हुए गाने घुसा देने का क्या ऑब्सेशन है और वो कब खत्म होगा। इधर वो टेररिस्ट बोल रहा है कि अब टेरर नहीं जंग होगी, और कट टू नेक्स्ट सीन, अगले ही सेकंड में अब शेर खुल गए वो वाला गाना है ना, वो चला दिया। आई I mean mean, एकदम से जज्बात, हालात और मूड सब बदल दिया। एंड अगेन गाना खत्म होते ही अचानक से फिर से वॉर सीन शुरू हो जाता है, which was little bit awkward, क्योंकि मूवी के ओरिजिनल थीम से लिंक टूट जाती है। एनीवेज, अब देखो मैं कंपेयर तो नहीं करना चाहता, पर क्या लगता है आपको कलेक्शन के मामले में क्या Fighter Movie एक हफ्ते में या चलो पांच फरवरी तक 400 करोड़ क्लब को टच कर पाएगी? अरे आपका ओपिनियन मुझे मत बताओ, सीधा प्रोबो पर जाकर सबमिट कर दो। प्रोबो इंडिया का पहला ओपिनियन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है जहां सिर्फ यस और नो में अपना ओपिनियन देकर पैसे कमा सकते हैं। Even cricket, news, fun, finance, current affairs, Bollywood, इन जैसी कई कैटेगरीज में आप अपना ओपिनियन दे सकते हो। जैसे इसके एंटरटेनमेंट कैटेगरी में सवाल है कि क्या Fighter Movie का फर्स्ट वीक का कलेक्शन एनिमल के फर्स्ट वीक के कलेक्शन से ज्यादा होगा? यार ऑनेस्टली मुझे तो नहीं लगता। तो मैंने नो पर पैसे इन्वेस्ट किए और क्योंकि मैं श्योर हूं तो नीचे दिए गए क्वांटिटी स्लाइडर को इंक्रीज करके मैंने अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ाया और अपना ओपिनियन सबमिट कर दिया। You can easily transfer your profit through UPI, Paytm, GPay और बाय कार्ड। मेरे डिस्क्रिप्शन के लिंक से प्रोबो ऐप डाउनलोड करके पच्चीस रुपए तक का welcome bonus भी पाओ और अपना ओपिनियन शेयर करके ढेर सारा प्रॉफिट कमाओ। जाओ। मूवी का रन टाइम ऑलमोस्ट पौने तीन घंटे का है, जिसमें फर्स्ट हाफ की अगर बात करें तो ये काफी अच्छे से आपको स्टोरी के साथ एंगेज करके रखती है। और अगर आपने टॉम क्रूज की टॉप गन या टॉप गन मैवरिक मूवी देखी है तो आपको वो मूवीज जरूर याद आती रहेगी। एंड कहीं ना कहीं आपको ये लगता रहेगा कि डायरेक्टर साहब कितने ज्यादा इन्फ्लुएंस्ड है टॉप गन Action सीन से। बट अगर वो मूवीज आपने नहीं देखी है तो इस फिल्म का Areal Action आपको इंडियन फिल्म में आज तक दिखाए गए Action सीक्वेंस से काफी ज्यादा बेहतर लगेगा। एंड इवन वीएफएक्स सीजीआई में कहीं पर भी किसी भी तरह की कमी आपको दिखाई नहीं देगी। ऊपर से फिल्म में यूज किए गए डायलॉग्स काफी अच्छे हैं। फॉर एग्जाम्पल, काम तो आपके लायक है लेकिन आप काम के लायक नहीं। जो अकेला खेलता है वो टीम के खिलाफ खेलता है। जंग में सिर्फ हार या जीत होती है, कोई मैन ऑफ द मैच नहीं होता। तो ऐसे पंप्ड अप करने वाले कई सारे डायलॉग्स हैं जो डेफिनेटली क्लैप वर्दी थे।
एक्टिंग वाइज हर किसी ने अपना बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया है एंड कास्टिंग बहुत बेहतरीन है विलन को छोड़ के। ऋतिक एंड दीपिका के बीच जो सार्केज्म भरे डायलॉग्स लिखे गए हैं वो काफी फनी लगते हैं, बट जहां फर्स्ट हाफ काफी ग्रिपिंग है वही सेकंड हाफ थोड़ा सा स्ट्रेची फील होता है। जो विलन की मैं बात कर रहा था, विलन दिखने में जितना भी डरावना दिखता हो उसका स्क्रीन टाइम भी उतना ही कम है। आई मीन विलन का सेटअप तो अच्छे से किया था, पर क्योंकि उसको कम समय के लिए दिखाया गया इसलिए उसका उतना इंपैक्ट नहीं पड़ रहा था as a villain. Even I think villain के कास्टिंग में कोई और होता तो ज्यादा अच्छा होता। इवन क्लाइमैक्स के फाइट सीक्वेंस में भी विलन की डायलॉग डिलीवरी काफी फेक साउंड कर रही थी, बट कॉमन ऑडियंस के लिए ये बातें शायद ज्यादा मायने नहीं रखेगी। बहरहाल इस फिल्म में Areal Action के साथ इमोशन एंड दोस्ती का भी एक अच्छा एंगल है जो फैमिली ऑडियंस के लिए परफेक्ट है। एंड ओवरऑल अगर बात करूं तो बहुत अच्छे से छोटी छोटी बातों पर ध्यान देकर गुड वीएफएक्स के साथ एक अच्छी फिल्म आपके सामने रखी गई है। सो रिपब्लिक डे के मौके पर यह एक अच्छी पेट्रियोटिक मूवी हो सकती है फैमिली के साथ थिएटर में देखने के लिए। बस लास्ट में दीपिका और ऋतिक का एक छोटा सा किस है। उसके अलावा जो टांगे दिखाने वाला सॉन्ग है, I don't remember that, वो पूरे मूवी के बीच में कहीं पर भी नहीं था, don't know why, but I think वो एक अच्छा डिसीजन था, उसको क्रेडिट्स के बाद डाला गया है। सो, मेरी तरफ से इस मूवी को 3.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स और मेरे डिस्क्रिप्शन के लिंक से प्रोबो पर विजिट करना मत भूलना। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।